सभी को राम राम, नमस्कार, जय हिंद। मैं Sandeep Siwach स्वागत करता हूं आप सभी बच्चों का आपके अपने YouTube channel GK by Sandeep Siwach पर। जो बच्चा चैनल के ऊपर पहली बार विजिट करे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर ले, क्योंकि मेरे द्वारा जो भी ऑथेंटिक जानकारी दी जाती है उसका नोटिफिकेशन आप सभी बच्चों तक सबसे पहले पहुंच पाए। मेरे प्यारे बच्चों, आज सुबह के न्यूज़पेपर में आप लोगों को एक न्यूज़ पढ़ने को मिली होगी कि हरियाणा के अंदर बहुत जल्दी जो है वो सीईटी होने जा रहा है। हालांकि ये एक प्रकार से चुनावी स्टंट भी लगता है, क्योंकि सरकार अभी तक सोई हुई थी। 2022 के अंदर सीईटी मेरे बच्चों निकाला गया था और उसके बाद लगभग दो साल होने को है कोई भी सीईटी हरियाणा के अंदर कंडक्ट नहीं करवाया गया और पिछले सीईटी से भी कोई भर्ती जो है वो अच्छे तरीके से सिरे नहीं चढ़ पाई और जो सिरे चढ़ पाई है उनके ऊपर भी जो काले बादल हैं वो मंडरा रहे हैं। मेरे बच्चों, क्या ये नवंबर में सीईटी हो सकता है? साथ ही साथ जो आप लोग सोच रहे हैं कि आचार संहिता के अंदर क्या नियुक्तियां हो सकती हैं, आचार संहिता के अंदर क्या भर्तियों का प्रोसेस आगे बढ़ सकता है, इसको लेकर भी आज के न्यूज़पेपर में आप लोगों को पढ़ने को मिला होगा। देखिएगा, मैं इस सबके लिए जो जिम्मेदार ठहराता हूं वो सरकार और सरकार के साथ साथ विपक्ष को भी जिम्मेदार ठहराता हूं, क्योंकि सरकार ने बच्चों को गंभीर नहीं लिया तो विपक्ष ने भी बच्चों आवाज नहीं उठाई। तो इसका मतलब दोनों ही जो हैं वो एक ही सिस्टम में शामिल हैं। लेकिन आप लोग जो हैं वो स्टूडेंट हैं और हम जो हैं वो मेरे बच्चों एजुकेटर हैं या स्टूडेंट ही हैं। तो हमारा जो काम है ना वो सिर्फ पढ़ना है और साथ ही साथ पढ़ाना है। भर्तियां करने का काम तो सरकार करेंगी और अब सरकार का भी बच्चों परीक्षा आ रही है, आप सभी को पता होगा, सरकार की भी परीक्षा है, विपक्ष की भी परीक्षा है और उनका रिजल्ट जो है ना वो हम जैसे लोगों के हाथों में है, जो मेरे बच्चों भारत के हरियाणा के वोटर हैं। तो आप लोगों के लिए जो ये नोटिफिकेशन है, क्या इसकी सच्चाई है, इसके ऊपर भी हम चर्चा करेंगे। आचार संहिता में भर्तियां और नियुक्तियां दी जा सकती है, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। क्या वास्तव में सरकार ऐसा कर रही है या सिर्फ इलेक्शन नजदीक देखकर एक बच्चों के बीच पॉजिटिविटी बनाने का काम सरकार कर रही है, इसकी भी हम चर्चा करेंगे। मेरे बच्चों, सारा का सारा जो सिनेरियो है वो आप लोग शुरू से देखते आए हैं, मेरे को बार बार वो बातें रिपीट करने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि आप कोई बच्चे नहीं हैं, आप लोग सब समझदार हैं और सारी की सारी चीजें अच्छे से समझते हैं। आज के जो न्यूज़पेपर में है वो ये आया है कि 10 लाख युवाओं का इंतजार खत्म, नवंबर में सीईटी की तैयारी। बच्चों, 10 लाख ये युवा कौन से हैं? ये वो युवा हैं जो 2022 के बाद प्लस टू करके बैठे हैं, कंपटीशन की दुनिया में वो कदम ही नहीं रख पाए हैं, क्योंकि जो सरकार ने बोला था कि हर साल हम दो सीईटी करवाएंगे, तो दो साल तो छोड़ी, दो सीईटी तो छोड़िएगा, दो साल के अंदर बच्चों एक भी सीईटी अभी तक नहीं हुआ। लेकिन अब इलेक्शन नजदीक है, तो इलेक्शन नजदीक है तो बच्चों ये जो न्यूज़पेपर में है ना, ऐसे ऐसे आर्टिकल अब आना स्टार्ट हो चुके हैं। यदि सरकार की मंशा वास्तव में सीईटी लेने की है तो मैं बोलता हूं कि न्यूज़पेपर के अंदर आप ये बातें ना निकलवाएं, बल्कि आप डायरेक्ट नोटिफिकेशन निकलवाएं एचएसएससी से। सीईटी का डायरेक्ट नोटिफिकेशन आना चाहिए। ये न्यूज़पेपर के अंदर जो लॉलीपॉप दिए जा रहे हैं ना, ये नहीं आने चाहिए, क्योंकि सरकार यदि सही वास्तव में बच्चों के अंदर पॉजिटिविटी बनाना चाहती है, वापस मेरे बच्चों वो पढ़ाई का माहौल पैदा करना चाहती है, तो सरकार को नोटिफिकेशन और साथ ही साथ बच्चों भर्तियां और नियुक्तियां दोनों के ऊपर जो है वो काम करके दिखाना पड़ेगा। और इलेक्शन से पहले यदि ये काम कर लेती है ना सरकार, तो सरकार के लिए भी अच्छा रहेगा, विपक्ष के लिए भी अच्छा रहेगा, बच्चों के लिए भी अच्छा रहेगा, बच्चों के माता पिता के लिए भी अच्छा रहेगा। तो एक पॉजिटिव माहौल जो है ना वो न्यूज़पेपर के अंदर बार बार ये आर्टिकल आने से नहीं बनेगा, बल्कि एचएसएससी की तरफ से वो नोटिफिकेशन आना चाहिए। यदि सीईटी आप सही मायने में नवंबर में ले रहे हैं तो आपको जल्दी ही नोटिफिकेशन फिर निकाल देना चाहिए, ताकि बच्चे जो है ना, जो इस पढ़ाई की धारा से अलग हो गए थे, वो इस धारा के अंदर वापस जुड़ने का काम करें और वापस से वो लाइब्रेरी कोचिंग के अंदर जाकर मेरे बच्चों पढ़ाई अपनी निरंतर जो है ना वो करते रहें। तो देखिएगा यहाँ पर नवंबर के अंदर सीईटी लेने की बात हो रही है। यहाँ पर मेरे बच्चों मेरे को हंसी भी आई एक बात सुनकर कि अब की बार बोला है कि एचएसएससी ही करवाएगी सीईटी, एनटीए से किनारा कर रही है, क्योंकि बोला गया है कि अब की बार जो नीट की परीक्षा हुई थी ना, तो उसमें एनटीए के ऊपर सवाल उठे थे, तो एचएसएससी के ऊपर तो कभी सवाल उठे ही नहीं है। एचएसएससी तो बहुत हमारा प्यारा सा कमीशन है, इसके ऊपर कोई किसी ने उंगली आज तक नहीं उठाई। तो मेरे हिसाब से आगे भारत के अन्य राज्यों के पेपर भी एचएसएससी करवा सकता है, मेरे को इस न्यूज से ऐसा लग रहा है। कैसा मजाक है, एनटीए ने बहुत अच्छा पेपर कंडक्ट करवाया था मेरे बच्चों, सीईटी का बहुत सिस्टम से पेपर हुआ था, तो एनटीए ही पेपर करवाए तो कम से कम हम ये तो विश्वास रख सकते हैं ना, हम इस तो विश्वास में आ सकते हैं ना कि जो सिलेबस है, जो पेपर का पैटर्न है वो बिल्कुल सही रहेगा, क्योंकि एनटीए ने जो भी परीक्षा रही है वो बिल्कुल पेपर पैटर्न बहुत अच्छा रहा है, संतोषजनक रहा है, हर बच्चा क्या रहा खुश। तो यहाँ पर ऐसी ऐसी न्यूज पढ़ के भी मेरे को खुश हंसी आ रही है, आपको भी पक्की हंसी आएगी, ठीक है। तो एनटीए से इसलिए किनारा किया है, ऐसा भी यहाँ पर बोला गया है। बच्चों ग्रुप सी और ग्रुप डी का सीईटी होगा, सरकार ये बोल रही है। परीक्षा की तिथियां तय नहीं की गई है, वो इसलिए नहीं की गई है क्योंकि मेरे बच्चों इलेक्शन आ रहा है, ठीक है ना। तो परीक्षा की तिथि तय कर देंगे और उस तिथि को फिर पेपर नहीं हुआ तो बच्चों में और नेगेटिविटी बच्चों, इसलिए अब की बार जो ये मेरे को लग रहा है ना वो चुनावी स्टंट लग रहा है। हालांकि आपका काम है पढ़ना, पढ़ते आपको रहना पड़ेगा। नवंबर सीईटी में नहीं होगा तो दिसंबर में हो जाएगा, जनवरी में हो जाएगा, उसको होना ही है क्योंकि सीईटी के तहत ही भर्तियां बोल रहे हैं। और हम सारे के सारे बच्चे सरकार से ये भी गुजारिश करते हैं ना कि सीईटी को हटा ही दो, ठीक है। सीईटी को हटा दोगे तो हर भर्ती जो है ना वो अच्छे तरीके से सिरे चढ़ जाएगी।
कमीशन के भी सारा का सारा सिस्टम काबू में आ जाएगा। ये सीईटी के लागू होने के बाद सिस्टम भी जो है ना बच्चों वो उलझ गया है, उसके भी बातें समझ में नहीं आ रही है कि ये क्या सीईटी है, क्या इसके रूल है, किस किस तरीके से, क्योंकि हर भर्ती के अंदर अलग अलग रूल जो है ना वो थोपा जा रहा है। तो आप लोग बता दीजिएगा मेरे को कि आपको ये क्या लगता है, ये चुनावी स्टंट लगता है या वास्तव में ही सरकार नवंबर में सीईटी मेरे बच्चों ले लेगी? तो वास्तव में तो मेरे को लगता नहीं है। बाकी आप लोग पढ़े लिखे अच्छे तरीके से समझ सकते हो, क्योंकि इस कंपटीशन की दुनिया में काफी पुराने आप लोग जुड़े हुए होंगे। तो आप मेरे को कमेंट में जरूर बताना। और एक जो न्यूज है बच्चों वो ये है कि एचपीएससी और एचएसएससी की जितनी भी भर्तियों के नोटिफिकेशन आए हैं उन नोटिफिकेशन के ऊपर आचार संहिता का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, भर्तियां और नियुक्तियां जो है ना वो होती रहेंगी। ये मुख्य निर्वाचन अधिकारी ने बात कही है कि संवैधानिक निकाय के पास ये अधिकार है, भर्ती के ऊपर कोई असर नहीं है। तो ये एक प्रकार से सुखद खबर है। यदि सही मायने में बच्चों आचार संहिता का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ रहा है तो एचपीएससी और एचएसएससी को अपने काम में तेजी लानी चाहिए और इलेक्शन से पहले जो भी पेंडिंग रिजल्ट हैं और जो भी बच्चों नियुक्तियां हैं ना वो सभी बच्चों को दी जानी चाहिए, जिसमें हम ग्रुप छप्पन सत्तावन की भी बात कर रहे हैं, ग्रुप डी की भी बात कर रहे हैं, haryana police का जो फिलहाल बच्चों पीएसटी चल रहा है उसकी लिखित परीक्षा कराने के बाद उस ज्वाइनिंग की भी बात कर रहे हैं। तो जो भी पेंडिंग रिजल्ट हैं वो इलेक्शन से पहले यदि ऐसा है तो इलेक्शन के पार लेके जाओगे तो समस्या है, इलेक्शन से पहले यदि आप ये कर लोगे तो बच्चों के अंदर एक पॉजिटिव माहौल जो है ना वो बन जाएगा। तो यही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन देने के लिए मैं आया था। तो आप लोग मेरे को ये बता दीजिएगा कि क्या आपको ये सही लगता है या एक चुनावी स्टंट है, वो कमेंट में आप मेरे को बता दीजिएगा। क्या सही मायने में अक्टूबर के अंदर हो सकता, नवंबर के अंदर हो सकता है आपका सीईटी नया, और बच्चों क्या ये चुनाव से पहले सारी की सारी पेंडिंग भर्तियां जो है वो पूरी हो जाएंगी? आप लोग मेरे को अपनी राय जरूर देना, ठीक है। साथ के साथ स्किल का जमाना आ रहा है तो आप बच्चों स्किल का कोई ना कोई एक कोर्स जरूर करके रखें, आगे बहुत सारी वैकेंसी आएंगी। डिप्लोमा आप कर सकते हैं हेल्थ सैनिटरी इंस्पेक्टर से, सारे के सारे जो आप ये डिप्लोमे हैं ये आप मेरे बच्चों एफिलिएटेड इंस्टीट्यूट से करेंगे, ऐसे फर्जीवाड़े में शामिल नहीं होंगे। बच्चों योगा इंस्ट्रक्टर ये हरियाणा की सरकारी यूनिवर्सिटी से आपका होगा, जो स्किल डेवलपमेंट यूनिवर्सिटी पलवल के अंदर हरियाणा जीके के अंदर हम पढ़ते और पढ़ाते आए हैं, उसी यूनिवर्सिटी के अंदर लेवल फाइव का ये योगा का कोर्स बहुत शानदार आपके लिए है। और इसकी जो अभी लास्ट डेट है बच्चों वो चौबीस तारीख कर दी गई है, बीस तारीख पहले थी, अब इसकी जो लास्ट डेट है वो चौबीस तारीख है। हेल्थ सैनिटरी इंस्पेक्टर बहुत शानदार, बहुत जबरदस्त, बहुत पुराने, बहुत विश्वसनीय इंस्टीट्यूट से आप लोग कर सकते हैं। और यदि आपको कोई भी जानकारी इन कोर्सेज से रिलेटेड चाहिए है तो मेरे बच्चों आप इस नंबर के ऊपर कॉल या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, ठीक है। साथ ही साथ इसके अलावा फायरमैन की भर्ती, फायरमैन एक्ट जब लागू होगा तो फायरमैन की भर्ती हर डिपार्टमेंट में आएगी। बहुत ही बच्चों अच्छा कोर्स है ये फायरमैन का, ठीक है। हरियाणा के अंदर भी जो भर्ती हुई फायरमैन की उसमें भी पद खाली रह गए, तो ये फायरमैन जो है आप कर सकते हैं। योगा हरियाणा की सरकारी यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं। एनटीटी ईसीसी के बारे में भी आप जानकारी ले सकते हैं। एनटीटी और ईसीसी आप अच्छे इंस्टीट्यूट से करें, आप फर्जीवाड़े में शामिल ना हो मेरे बच्चों, ठीक है। तो शॉर्टकट जो है ना वो कोई भी तरीका नहीं है, आपको मेहनत करके ये डिप्लोमे हासिल करने पड़ेंगे, मेहनत करनी पड़ेगी, आपको पढ़ना पड़ेगा, आपको उस स्किल के बारे में आपको नॉलेज लेनी पड़ेगी, वो स्किल आपके अंदर आनी चाहिए, ठीक है। तो इसी इंफॉर्मेशन के लिए मैं आया था। साथ ही साथ आप ये भी ध्यान रखना कि जो भी मैं यूट्यूब के ऊपर क्लासेस लेता हूँ उसकी जो पीडीएफ है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में एग्जाम मंच एप्लीकेशन के ऊपर डाल दी गई है। फिर भी किसी बच्चे को पीडीएफ नहीं मिलती है तो वो मेरे बच्चों इसी नंबर के ऊपर व्हाट्सएप मेरे को कर लीजिएगा, मैं लिंक आपको प्रोवाइड करा दूंगा। तो जो हमने agriculture, animal husbandry, police job special data, इन क्लासेज की जो पीडीएफ है ना वो सारी की सारी मैं एग्जाम मंच एप्लीकेशन के ऊपर ही अपलोड करूंगा, जिसमें पुलिस वाली आपको पीडीएफ नजर भी आ चुकी होगी, तो आप लोग फ्री ऑफ कॉस्ट यहां से प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। चलेगा, thank you, bye bye, love you आप सभी को।